इन सभी शब्दों का अंग्रेजी बोलने में सही प्रयोग करना सीखें। पहला यूज है by the way. By the way का हिंदी मतलब होता है वैसे। इसका प्रयोग तब करते हैं जब आप बात कर रहे हैं अचानक टॉपिक बदलने के लिए, जैसे वैसे मैं लेट हो रहा हूँ। जैसे आप किसी से बात कर रहे हैं और साथ ही साथ आपको याद आया कि मुझे वहां समय पर पहुंचना है, मैं लेट हो रहा हूं, तो आपने टॉपिक को चेंज कर दिया, तो वहां पर बोलेंगे by the way I am getting late. वैसे मुझे बाजार जाना है, by the way I have to go to market. यहाँ पर बाय द वे का मतलब हो गया वैसे, और इसका प्रयोग बात करते समय टॉपिक चेंज करने के लिए, अपने कोई भी चीजों के बारे में आपको याद आ जाना, कुछ डिफरेंट चीजों के बारे में बोलना। बाय एंड बाय, इसका प्रयोग है कुछ समय बाद। जैसे कुछ समय बाद के लिए आप बोलते हैं आफ्टर सम टाइम, लेकिन यहाँ पर बोलेंगे बाय एंड बाय। तुम कुछ समय बाद अच्छा महसूस करोगे। तो डॉक्टर जब दवाई देते हैं तो बोलते हैं कुछ समय बाद तुम अच्छा महसूस करोगे, you will feel better by and by. Akash कुछ समय बाद खाना खाएगा, Akash will eat food by and by. By and by का मतलब हो गया कुछ समय बाद। As of now, इसका मतलब है अब से। अब से के लिए आप प्रयोग करते हैं, फ्रॉम नाउ भी बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर प्रयोग करेंगे as of now. वो अब से रोज स्कूल जाएगी, as of now she will go to school daily. Ravi अब से चार बजे सुबह जगेगा या उठेगा, as of now Ravi will get up at four o'clock in the morning. Ravi अब से सुबह चार बजे उठेगा। अगला यूज है बाय मीन्स ऑफ, इसका मतलब है के रहम से या के वजह से, दोनों तरीके से बोल सकते हैं। इसे वो आपका रहम से नौकरी पाया, he got a job by means of you. आपके रहम से बाय मीन्स ऑफ यू, उसके रहम से बाय मीन्स ऑफ हिम, तो इसे हम चेंज भी कर सकते हैं और इसका प्रयोग हम ऑब्जेक्ट के बाद कर लेंगे। रवि अमन के वजह से अंग्रेजी सीखा, Ravi learned English by means of Aman, ऐसे बोल सकते हैं। एज येट, इसका मतलब है अभी तक। अभी तक के लिए एज येट प्रयोग करते हैं, येट प्रयोग करते हैं, बाय नाउ प्रयोग करते हैं, टिल नाउ प्रयोग करते हैं, सो फार प्रयोग करते हैं। जैसे उसने अभी तक खाना नहीं खाया है, he has not eaten food as yet, yet, by now, till now, so far. इन सभी शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं एज येट के जगह पर।
As for now, इसका मतलब है अभी के लिए, मतलब अभी के लिए, वर्तमान समय के लिए, अभी के लिए बाहर जाओ। तो as for now please go outside. जब आप किसी को कहते हैं तो आप वहां पर रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप किसी को आदेश दे रहे हैं तो वहां पर आप प्लीज को हटा देंगे। अभी के लिए मुझे अकेले छोड़ दो। As for now leave me alone. यहाँ पर लीव मी अलोन मतलब मुझे अकेले छोड़ दो। बाहर जाओ, गो आउटसाइड। कृपया बाहर जाइए तो please go outside. Even then, इसका मतलब है फिर भी, फिर भी मतलब Even then. अब इसका प्रयोग सेंटेंस में conjunction के रूप में करते हैं। वो गरीब हैं फिर भी वो ईमानदार हैं। He is poor even then he is honest. यहाँ पर Even then दो क्लॉजेस के बीच में प्रयोग हुआ है। मैं व्यस्त हूँ फिर भी मैं तुम्हारा मदद करूंगा। I am busy even then I will help you. यहाँ पर Even then का मतलब हो गया फिर भी। For the sake of, इसका मतलब है के खातिर। जैसे उसने अपने बच्चों के खातिर सब कुछ की। She did everything, उसने सब कुछ की। For the sake of her children, अपने बच्चों के खातिर। For the sake of का मतलब हो गया के खातिर। किसके खातिर? अपने बच्चों के खातिर, तो हर चिल्ड्रन। रवि देश के खातिर मर गया। Ravi died for the sake of country. यहाँ पर ऐसे ही प्रयोग आप कई सारे सेंटेंसेस में कर सकते हैं। बाय ऑल मीन्स, इसका मतलब है हर प्रकार से या किसी प्रकार से। तुम्हें किसी प्रकार से यह काम पूरा करना है। You have to complete this work by all means. By all means मतलब हो गया हर प्रकार से या किसी प्रकार से। मुझे हर तरह से या हर प्रकार से समय पर स्टेशन पहुंचना है। I have to reach the station on time by all means. By all means मतलब किसी प्रकार से या हर प्रकार से। In case of, in case of का मतलब है के हालात में या के दशा में। जैसे गरीबी के हालात में तुम्हें पैसे कमाना चाहिए। In case of poverty you should earn money. तो इन केस ऑफ पॉवर्टी मतलब गरीबी के हालात में। यहाँ पर इन केस ऑफ के बाद आप वर्ड लिखेंगे, इसके बाद फिर कॉमा, इसके बाद सेंटेंस स्टार्ट होगा। आपातकालीन के हालात में ग्लास तोड़ दीजिए। In case of in emergency, in case of an emergency break the glass. तो ऐसे ही सेंटेंसेस कई सारे बनाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं।
इन द केस ऑफ, इसका मतलब है के संबंध में या के मामले में। जैसे बीमारी के संबंध में मैं कुछ नहीं जानता हूँ। I don't know anything in case of disease. दुर्घटना के मामले में सुमन नहीं बताया। In case of accident Suman did not tell. यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि के संबंध में या के मामले के लिए इन द केस ऑफ का प्रयोग कर सकते हैं या इन केस ऑफ का प्रयोग कर सकते हैं। विद रिगार्ड टू, इसका मतलब है के बारे में या के विषय में। उस किताब के विषय में कुछ बताओ। Tell something with regard to that book. With regard to that book मतलब उस किताब के संबंध में। मीटिंग के बारे में हम लोग कल बात कर रहे थे। We were talking with regard to meeting yesterday. All in all, all in all का मतलब है सर्वे सर्वा, दैट मीन्स आप कह सकते हैं सब कुछ। प्रधानाध्यापक स्कूल में सर्वे सर्वा होता है। The headmaster is all in all in the school. मालिक कंपनी में सब कुछ होता है। The owner is all in all in the company. यहाँ पर जहाँ भी आप बोलना चाहते हैं सर्वे सर्वा सब कुछ, तो वहाँ पर आप ऑल इन ऑल का प्रयोग कर सकते हैं। लिटिल बाय लिटिल, इसका मतलब है धीरे धीरे, जैसे वो धीरे धीरे उन्नति कर रहा है। He is progressing little by little. आप लोग धीरे धीरे अंग्रेजी बोलना सीख जाओगे। You will learn to speak English little by little. यहाँ पर देख सकते हैं लिटिल बाय लिटिल का प्रयोग किस तरीके से किया जा रहा है। So guys, thanks for watching, that's all for today.